Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, अगर आपने स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग या कैरेटिन करवाई है और करवाने के बाद आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रह रहे हैं, आपको स्कैल्प इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो रही है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो रही है, इचिंग की प्रॉब्लम हो रही है या फिर आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो आप ये वाला pack ज़रूर ट्राई करके देखिए। इतना इफेक्टिव pack है, इससे आपको इतने अच्छे वाले रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो गाइज़, आज की वीडियो में मैं आपको इस pack के बारे में बताऊंगी, इस pack को बनाकर भी दिखाऊंगी और अपने बालों पर लगाकर भी दिखाऊंगी। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो गाइज़, ये Amla reetha and shikakai powder है, आप इसे ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं। कुछ इस तरह की आपको इसकी पैकेजिंग मिलेगी। अगर आप ये वाले नहीं लेना चाहते तो आप इसके पाउडर भी पंसारी की शॉप से बाय कर सकते हैं। साथ में मैंने दही लिया है। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग दही लीजिए। अगर आपके बालों की लेंथ बहुत कम है तो आप थोड़ा दही भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर आधे कटोरी से भी ज़्यादा दही लिया है क्योंकि मेरे बाल लंबे ही हैं। तो गाइज़, ये पाउडर जो तीनों पाउडर है, इन तीनों के एक एक चम्मच हमें दही में ऐड करने हैं। इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करना है। इतना इफ़ेक्टिव pack है। अगर आपको जैसे कि अब विंटर और आपको डैंड्रफ बहुत ज़्यादा हो रहा है तब भी आप इस pack का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दही से हमारा डैंड्रफ भी ख़त्म होगा। अगर आपको इचिंग बहुत ज़्यादा रहती है, आपकी हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है स्मूथनिंग करवाने के बाद, तो आप इस pack का यूज़ कीजिए। पंद्रह दिनों में एक बार आप आपको ये वाला pack का यूज़ करना है। तो देखिए, तीनों पाउडर के मैंने एक एक चम्मच ली है, दही में मिक्स किया है। इस तरह से आपको अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है, इसमें कोई भी लम्स ना रहें। तो देखिए गाइज, इसे मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। उसी टाइम आप इसे यूज़ कर सकते हैं। स्कैल्प एंड पूरी स्कैल्प पर आपको इसे अच्छी तरह से निका लगाना है। बालों पर पार्टीशन कर करके अच्छी तरह से स्कैल्प पर लगाना है। इससे आपके हेयर फॉल भी कम होगा। अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है वो भी आपकी कम होगी। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, आपके बालों में शाइन बिल्कुल भी नहीं है, तो ये वाले pack से आपके बालों में शाइन भी आएगी। इतना इफेक्टिव pack है, आपके बाल बिल्कुल स्मूथ, सिल्की एंड सॉफ्ट हो जाएंगे। जब हम स्मूथनिंग करवाते हैं ना, तो स्मूथनिंग करवाने के कुछ दिन बाद ही हमें हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है, हमारे बाल बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं, बिल्कुल ड्राई ड्राई से फील होते हैं। तो आप ये वाला pack ज़रूर यूज़ कीजिए। स्मूथनिंग वाले बालों पर भी आप ये वाला pack यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने स्मूथनिंग नहीं करवाई फिर भी आप ये वाला pack यूज़ कर सकते हैं। थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे बालों पर लगा के रखना है, फिर आपको हेयर वॉश कर लेना है। हमने इसमें दही ऐड किया है। दही एज अ कंडीशनर भी वर्क करती है। डैंड्रफ की प्रॉब्लम दही से बिल्कुल ख़त्म हो जाती है।
मैंने भी स्मूथनिंग करवाई है और स्मूथनिंग करवाने के बाद मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहने लग गए हैं। मुझे डैंड्रफ बहुत ज़्यादा विंटर में होने लग जाता है, तो मैं पंद्रह दिनों में एक बार ये वाला pack ज़रूर लगाती हूँ। तो गाइज़ बिल्कुल क्लोज से आप देख सकते हैं कि मेरे बालों में डैंड्रफ की प्रॉब्लम कितनी ज़्यादा है। अभी मैंने स्मूथनिंग भी करवाई है, फिर भी मुझे इतनी ज़्यादा डैंड्रफ की प्रॉब्लम है। विंटर्स में तो डैंड्रफ बहुत ज़्यादा मुझे हो जाता है, इचिंग बहुत होती है। तो मैं यही वाला pack लगाती हूँ। इतना ठंडा ये वाला pack है क्योंकि इसमें हमने दही मिक्स किया है। बहुत ही इफ़ेक्टिव pack है। इस तरह से आपको पूरी स्कैल्प पर इसे लगाना है। थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे बालों पर लगा रहने देना है। उसके बाद आपको हेयर वॉश कर लेना है। जो भी शैम्पू आप यूज़ करते हैं, जो भी कंडीशनर आपको यूज़ करना है, मास्क यूज़ करना है, आप इसके बाद यूज़ कर सकते हैं। ऑनलाइन आप ये वाला pack मंगवा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल भी है और काफ़ी टाइम तक आपका ये वाला pack चल जाएगा। अगर आप ऑनलाइन नहीं मंगवाना चाहते तो पंसारी की शॉप से भी आप Amla, shikakai और reetha के पाउडर ले सकते हैं। आप चाहे तो लेंथ पर भी इसे लगा सकते हैं। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं स्मूथनिंग करवाने के बाद, कॉम्बिंग करते टाइम आपके बहुत ज़्यादा बाल निकलते हैं, हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, तो भी आप इस pack का यूज़ कीजिए। जब आप शैम्पू कर लेंगे, अच्छी तरह से आपके बाल सूख जाएंगे, तब आप अपने बालों पर थोड़ी सी ऑयलिंग कीजिए, तो आपके हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होगा। स्मूथनिंग के बाद हमें अपने बालों की बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ती है क्योंकि हमारे बालों पर बहुत ज़्यादा केमिकल यूज़ किए जाते हैं, जिससे कि हमारे बाल डैमेज होते हैं, हमें हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है, हमारे बाल वीक हो जाते हैं। तो अगर आप अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे तो आप इन सभी चीज़ों से बच सकते हैं, हेयर फॉल से बच सकते हैं। तो गाइज़ देखिए, इस तरह से मैंने अपनी पूरी स्कैल्प एंड लेंथ पर ये वाला pack अप्लाई किया है। अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप दही और ज़्यादा ले सकते हैं। इस तरह से सारे बालों पर, पूरी स्कैल्प पर मैंने ये वाला pack लगाया है क्योंकि मुझे डैंड्रफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और इस pack से आ, मेरा डैंड्रफ बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। पंद्रह दिनों में एक बार इस pack का यूज़ ज़रूर कीजिए। अगर आपने बहुत ज़्यादा ऑयलिंग की हुई है तो आप ये वाला pack अपना हेयर वॉश करने के बाद ही लगाएं, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑयलिंग में गंदे बालों पर ये pack इतना अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। इसीलिए आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। अगर आपने एक या दो दिन पहले भी हेयर वॉश किया है तब भी आप इस pack का यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ मैंने बिल्कुल अच्छी तरह से आपको बताया कि आपको इस pack को किस तरह से बनाना है और किस तरह से लगाना है। इसी तरह से आपको इस pack को लगाना है और थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे एज it is छोड़ देना है। इसके बाद आपको अपने बालों में पानी डालना है, सारा pack बालों में से निकाल लेना है। फिर आपको जो भी शैम्पू यूज़ करना है, अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है तो आप प्रोफेशनल शैम्पू ही यूज़ कीजिए।
तो गाइस थर्टी मिनट्स के लिए मैंने इसे बालों पर लगा रहने दिया। उसके बाद मैंने बालों पर अच्छी तरह से पानी डाला, सारा pack मैंने बालों में से निकाल लिया है। इस तरह से आपको सारा pack बालों में से निकाल लेना है। फिर आपको शैम्पू का यूज़ करना है। मैं बायोलाज का शैम्पू यूज़ करती हूँ, मुझे इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, काफ़ी इफ़ेक्टिव शैम्पू है। तो देखिए गाइज़, मैं बायोलाज का शैम्पू यूज़ करती हूँ, बहुत ही अच्छा लेदर करता है। और अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम होती है तो आप इस तरह से पानी में मिक्स करके शैम्पू यूज़ कीजिए, इससे आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी कम होगी। अब जैसे विंटर है तो बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से आप हेयर वॉश मत कीजिए, पानी को थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। बहुत ज़्यादा गर्म पानी भी हमें यूज़ नहीं करना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा पानी भी हमें यूज़ नहीं करना चाहिए। इस तरह से शैम्पू को आपको पानी में मिक्स करना है, फिर सारे बालों पर अच्छी तरह से आपको शैम्पू डाल देना है। फिर आपको मसाज करनी है। थर्टी मिनट्स के लिए हमने pack अपने बालों पर लगा रहने दिया है। उसके जितने भी अच्छे रिज़ल्ट है वो हमारे बालों पर आ चुके हैं। तो देखिए इस तरह से आपको अपने बालों पर मसाज करनी है शैम्पू करने के बाद। कम से कम एक मिनट के लिए बालों पर मसाज ज़रूर करें ताकि जो थोड़ा बहुत pack बालों में रह गया है वो भी अच्छी तरह से निकल जाए। फिर आपको अपने बालों पर पानी डाल लेना है। आप चाहे तो कंडीशनर का यूज़ भी कर सकते हैं, बायोलाज का कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं, मैट्रिक्स का कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस pack का यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे वाले रिजल्ट देखने को मिलेंगे। हेयर फॉल आपका काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा, डैंड्रफ की प्रॉब्लम ठीक होगी, स्कैल्प इन्फेक्शन, ईचिंग, ये सभी आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। होप गाइज आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए गाइज अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.